बड़ी खबर आ रही है पटना से, जहां SDPI यानी सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया के राज्य दफ्तर पर ATS की छापेमारी है। जहां आतंकी गतिविधियों की खबर के बाद ATS ने यह छापेमारी की है। पटना में SDPI के दफ्तर पर छापेमारी ATS की तरफ से। पटना के सब्जी बाग में SDPI का यह दफ्तर मौजूद है और लगातार लिंक तलाशने की, कड़ियों को जोड़ने की कोशिश है। ATS ने पटना में SDPI के दफ्तर पर छापा मारा है। इस वक्त की बड़ी खबर बिहार की राजधानी पटना से, जहां आतंकी गतिविधियों की जानकारी के बाद यह छापेमारी हुई है। ATS ने इस छापेमारी को अंजाम दिया है और SDPI यानी social democratic party of India के राज्य दफ्तर पर ATS ने यह छापा मारा है। और इस खबर पर अपडेट हासिल करने के लिए सुजीत झा का रुख करते हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी, हमारे संवाददाता जुड़ चुके हैं। सुजीत, क्या जानकारी मिल पा रही है? पटना में लगातार इस वक्त छापेमारी की खबरें आ रही हैं, क्या कुछ और बड़ी खबर, क्या जानकारी, क्या अपडेट?
देखिए, लगातार जब जब से कल से ये जो दो संदिग्धों के बारे में पता चला, हालांकि गिरफ्तारी तो ग्यारह तारीख को हुई थी, उसमें उसके बाद से लगातार जो ATS है, पटना पुलिस है, एनआईए की टीम है, वो लगातार छापेमारी कर रही है। आज अभी थोड़ी देर पहले पटना के सब्जी बाग इलाके में एक नाज मंजिल, चार मंजिला इमारत है, उसके निचली मंजिल पर SDPI का एक दफ्तर था और उस दफ्तर में छापेमारी हुई। उस वहां पे बहुत सारे हमने देखे कि अभी भी पोस्टर पड़े हुए थे, कैडर बनाने के जो फॉर्म होते हैं वो भरने के लिए था, कुछ आधार कार्ड भी रखे हुए थे। तो एक पॉलिटिकल पार्टी का वो दफ्तर था और उसमें रेड किया गया। और ये बताया जा रहा है कि जो दो लोग गिरफ्तार हुए थे, जो दो संदिग्ध पहले दिन गिरफ्तार हुए थे
जी। जलालुद्दीन के साथ,
उनकी निशानदेही पर यह छापेमारी हुई है और यहाँ से तीन लोगों को उठाया गया है, तीन लोगों को लेके पुलिस गई है। एक और खबर आ रही है महत्वपूर्ण, फुलवारी शरीफ से ही आ रही है कि एक व्यक्ति मगरूर नाम का व्यक्ति है जो गिरफ्तार हुआ है, जिसने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया था जिसमें बहुत सारे लोग उसमें शामिल थे, जिसमें पाकिस्तान और बांग्लादेश के लोग भी उसमें शामिल थे और गजवाए हिंद का उसका एक ग्रुप था, उसको भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। तो बहुत सारे इस तरह के तार जुड़ते जा रहे हैं, जो जो पूछताछ में जो चीजें सामने आती जा रही है उसी तरीके से पुलिस जो है कार्रवाई कर रही है, संदिग्धों को गिरफ्तार कर रही है। तो ये पूरे जिस तरह का जो यहाँ पर ऑपरेशन चल रहा था।
तो बड़ी खबर दे रहे हैं हमारे सहयोगी, हमारे संवाददाता सुजीत झा कि कुछ व्हाट्सएप ग्रुप चलाने वाले लोगों की भी गिरफ्तारी हुई है, जिनका तार बांग्लादेश और पाकिस्तान से जुड़ता हुआ नजर आ रहा है। यानी कि गिरफ्तारियों का दौर अभी थमने वाला नहीं है। मुमकिन है कि आने वाले वक्त में कुछ और लोग पुलिसिया हिरासत में आए, गिरफ्तारी उनकी भी हो। सुजीत, क्योंकि ये कड़ियां आपस में जोड़ने की लगातार कार्रवाई जारी है, पुलिस की तफ्तीश बहुत तेज है, इसमें तमाम एजेंसियां इसमें शामिल हो चुकी हैं, हर एक गतिविधि पर उनकी पैनी नजर है। मुमकिन है कि कुछ आने वाले वक्त में कुछ और गिरफ्तारियां हम देख पाएं।
बिल्कुल, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है और लगातार पुलिस और ATS और जो एनआईए है वो लगातार इसमें प्रयास में है और तीन लोग जो गिरफ्तार किए गए हैं उनसे पूछताछ में बहुत सारी बातें सामने आएंगी। उससे पहले जो जलालुद्दीन और जो जो और एक सहयोगी उसके गिरफ्तार हुए थे अतर, उन, उससे भी पूछताछ जारी है। तो लगातार डिफरेंट एजेंसियां उनसे पूछताछ कर रही हैं और चीजों को निकलवाने की कोशिश की जा रही है ताकि एक तरीके से अभी तक ये पाकिस्तान का कनेक्शन अभी तक मिला नहीं था, लेकिन ये व्हाट्सएप ग्रुप से ये पता चलता है कि व्हाट्सएप ग्रुप में गजवाए हिंद का जो आपने डॉक्यूमेंट भी देखा होगा कि जो इस्लामिक स्टेट बनाना है भारत को दो हज़ार सैंतालीस तक, तो उसमें उसको देखते हुए ये काफी गंभीर मामला है और इसको काफी गंभीरता से इसकी जांच भी चल रही है।
बिल्कुल सुजीत जी,
निश्चित तौर पर और भी खुलासे इसमें सामने आएंगे।
बहुत शुक्रिया सुजीत, पूरी खबर पर अपडेट दर्शकों तक साझा करने के लिए। अपने आप में ये बड़ी खबर और बड़ी उपलब्धि पुलिस के लिए, जांच एजेंसियों के लिए, किस तरह से इस नेटवर्क का, साजिश का, इस प्लान का पर्दाफाश किया गया और कड़ियों को खंगालने की कोशिश लगातार आगे भी जारी है।